हाई गाईज वोगम बैक टो माई चानल इंडियन व्यूडियर टेप सेंट्रेक्स आज मैं आपको बताऊंगी कैसे आप इन ओपन पोर्स को कम कर सकते हैं एक बहुत ही सिंपल होम रेमेडी से तो चलिए शुरू करते हैं यू स्टार्ट होने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और बैल आइकन को प्रेस करें मेरे लेटिस वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए मैं आज आपको एक टोड़ना बताऊंगी इसके लिए सबसे पहले आपको हाफ लॉकी या बॉटल गार्ट चाहिए होगा और इसको छोटे-छोटे पीसिस में काट दे पर इसका बीच का वाइट पार्ट यूज ना करे वो आप सबजी बनाने में यूज कर सकते हैं लॉकी में बहुत सारे मिनरल्स, एंटी ओक्सिदेंस और विटामिन्स होते हैं और इसकें दू वंडर्स तो यूर स्किन, लेंदिंग इता हिल्डी ग्लू लॉकी आपके उपन पोस को बन करने में बहुत हिल्प करेगा एंड डामिज स्किन के लिए ये बेस्ट रेमीडी है सेकंड इंग्रीडियन जो मैं यूज कर रही हूँ वो एक हाफ कुकुमबर है ये एक नैच्रल एस्टरिजन की तरह काम करता है और आपके पोस को श्रिंक करने में हिल्प करता है इसे भी आप छोड़े छोड़े पीसे में काट लीजे और ये आपके स्किन टेक्शर को भी इंप्रूव करेगा एंड प्रोवाइड यू अफ्रेश ग्लो थर्द लास्ट इंग्रीडियन्ट मैं हाफ कप अफ ग्रीन टी यूज कर रही हूँ एंड इस दे बेस्ट फॉर ओईली स्किन पीपल यूजुली उपन पोस की प्रॉब्लम ओईली स्किन वालों को ही होती है फिर मैं कुकुमबर, लौकी और ग्रीन टी को एक ब्लेंडर में डाल दे रही हूँ ताकि मैं इसे अच्छे से ब्लेंड कर सकूँ याद रखे ग्रीन टी गरम होनी चाहिए फिर आप जब ब्लेंड कर लेंगे तो ये कुछ इस तरह का हो जाएगा फिर आपको इसके जूस को सप्रेट करना है आपका एक बाउल जूस अराम से निकल जाएगा ओपन पोर्स के वज़े से आपके फेस में ब्लेक हेट्स, वाइट हेट्स, पिम्पल्स, एकसिक्टरा ऐसी प्रोब्लम्स कॉमन हो जाती है इसलिए मैंने ये टोनर बनाया है आप ये टोनर एक लीस्ट थ्री मन्स के लिए स्टोर कर सकते हैं रेफ्रिजरेटर में और जब भी आप फेस वाश करें उसके बाद ये लगा सकते हैं मैंने इसे एक स्प्रे बोटल में स्टोर कर दिया है Thank you guys for watching my video, I hope you really enjoyed it then do not forget to give it a thumbs up